बीती रात से हो रही लगतार बारिश के कारण जहां हर तरफ जलमगन होना शुरू हो गया है उसी की चलते पठान को जलंदर नैशनल हाईवे की फ्लाई ओवर के नीचे से गुजर रही सडग जिससे रोजाना हजारों की तादात में स्थानियों लोग और बाहर से आने वाले लोग इस सडग का इस्तिमाल करते हैं लेकिन लगतार हो रही बारिश के कारण सडग पर पानी ही पानी जमा हो गया जाहे वै बड़ी गाडिया हो या फिर दो पहिया वाहन हर कोई इस पानी में फच जाता है इसको लेकर स्थानियों लोगों ने प्रशासन के आगे गुखार लगाई है कि इस और ध्यान दिया जाए और सडग पर खड़े होने वाले पानी की निकासी को सही करवाया जाए ताकि आने जाने वाले लोगों को किसी तरहां की कोई दिक्कत परिशानी ना हो गौर्टलब है कि सरकारों की ओर से आए दिन बड़े बड़े दावे वादे किये जाते हैं डिजिटल इंडिया बनाने की बात की जाती है पर तस्वीरें आपके सामने हैं पठान गोर्ट सेंस वधाता लगी सरोज की रिपोर्ट के आठी न्यूस नेटवर्ग अगे मार्केट भी आगे लोकानों आजांच काफी दिखता हो लिए कई बड़ी प्रस्यासर पर क्या चुका है बड़े बावजूद भी एदा कोई हल ले किता है यंदा